Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको पुरुषोत्तम मास के सोलहवें अध्याय का महात्म्य सुनाने जा रही हूँ। श्री नारायण बोले, हे नारद जी, हे महाप्राज्ञ, वाल्मीकि जी ने दृढ़धन्वा से जो अत्यंत अद्भुत चरित्र कहा था वही मैं तुमसे कहता हूँ, तो ध्यान से सुनो। वाल्मीकि जी बोले, राजा दृढ़धन्वा सुनो, भगवान की आज्ञा से गरुड़ जी इस प्रकार ब्राह्मण से बोले, हे द्विश्रेष्ठ, तुमसे हरि ने कहा कि तुम्हारे भाग्य में सात जन्म तक पुत्र सुख नहीं है, अतः अभी भी वैसा ही होगा। तो भी हे तपोधन, स्वामी आज्ञा से मैं तुमको पुत्र दे रहा हूँ, जो मेरे अंश से उत्पन्न होगा, जिसमें गौतमी सहित आप आशीष को प्राप्त होंगे, परंतु उस पुत्र से तुम दोनों को दुख ही मिलेगा। हे द्विज शार्दुल, तुम धन्य हो जो तुम्हारी बुद्धि हरि में हुई, चाहे कामना सहित हो या कामना रहित हो। हे भगवान को दोनों ही प्रिय हैं। मनुष्य का शरीर तो जल के बुलबुले के भांति क्षणभंगुर है। ऐसे जीवन को पाकर जो पुरुष हरि चरणों को अपने हृदय में चिंतन करते हैं वे धन्य हैं। हरि के अतिरिक्त इस दुस्तर संसार में तारने वाला और कोई नहीं है, और हरि की ही कृपा से मैंने भी तुमको पुत्र होने का वरदान दिया है। मन में श्री हरि का ध्यान करके सुखपूर्वक विचारो और उदासीन भाव से संसार के सुखों को भोगो। वाल्मीकि जी बोले, दोनों स्त्री पुरुषों को अत्युत्तम वर देकर और देखते ही देखते हरि भगवान गरुड़ पर चढ़कर शीघ्र ही अंतर्ध्यान हो गए। सुदेव भी स्त्री सहित इच्छित वर पाकर अपने गृहस्थ का उत्तम सुख भोगने लगा। कुछ समय बीतने पर गौतमी गर्भवती हुई और दसवें महीने में गर्भ पूरा हुआ। प्रसूति काल होने पर गौतमी के गर्भ से उत्तम पुत्र प्राप्त हुआ। सुदेव पुत्र पाकर बहुत प्रसन्न हुआ। श्रेष्ठ ब्राह्मणों को बुलाकर जात कर्म संस्कार किया, स्नान कर ब्राह्मणों को बहुत दान दिया। सुदेव ने अपने कुटुंबजनों तथा अन्य ब्राह्मणों से कहा कि मुझे यह पुत्र कृपालु गरुड़ जी ने दिया है। यह शरद पूर्णों के चंद्रमा के समान कांति वाला सुखदेव जी के समान तेजस्वी है, इसलिए मैं इसका नाम सुखदेव ही रखूंगा। पिता के मनोरथ के साथ माता के मन को आनंद देने वाला पुत्र शुक्ल पक्ष के चंद्रमा के समान प्रतिदिन बढ़ने लगा। पिता ने प्रसन्न हो यज्ञोपवीत संस्कार कर गायत्री मंत्र दिया। फिर वेद आरंभ कर संस्कार पर ब्रह्मचार्य व्रत पालन करने लगा। ब्रह्मचार्य के तेज से वह बालक साक्षात सूर्य के समान सुशोभित हुआ। बुद्धि के सागर कुमार के विद्या अध्ययन शुरू हुआ। गुरुवत्सल कुमार अपने कुशाग्र बुद्धि से गुरु को प्रसन्न कर उनके एक बार के कहने से सब विद्या पढ़ लिया करते थे। वाल्मीकि जी बोले, एक दिन करोड़ों सूर्य के समान कांति वाले देवल मुनि वहां आए। उनको देख सुदेव ने हर्ष से नमस्कार किया। विधि पूर्वक अर्घ्य पादादि से मुनि से पूजन कर आसन पर बिठाया। देव दर्शन भगवान देवल उस आसन पर बैठ गए और अपने चरणों में पड़े हुए कुमार को देखकर देवल मुनि बोले, अरे सुदेव, तुम पर हरि भगवान प्रसन्न हुए हैं, इसमें तुम धन्य हो, जिससे तुमको दुर्लभ श्रेष्ठ सुंदर पुत्र प्राप्त हुआ है।
ऐसा नम्र, बुद्धिमान, बोलने में चतुर, विद्या अध्ययन करने वाला पुत्र कहीं भी किसी के यहाँ नहीं होगा। हे वत्स, यहाँ आओ, तुम्हारे हाथ में यह क्या कौतुक से देख रहा हूँ। सुंदर छत्र, दो चंवर यवरेखा के समान कमल चिन्ह, घुटनों तक हाथी के सूंड के समान दोनों हाथ, कानों तक फैले हुए दोनों विशाल लाल नेत्र, गोल शरीर, पेट पर त्रिवेली की रेखा शोभित ऐसे पुत्र को देख मुनि आश्चर्य युक्त हो उत्कंठ ब्राह्मण से बोला, हे सुदेव, तेरा यह पुत्र गुणों का सागर है। गले की हंसली मांस में छिपी हुई है, शंख के समान कंठ है, चिकने घुंघराले बाल हैं, चौड़ी छाती है, मोटी गर्दन है, दोनों कान एक से हैं, बेल के समान कंधे हैं, सब सुलक्षणों से संपन्न यह पुत्र सौभाग्यशाली है। फिर एक लंबी सांस खींचकर मुनि बोले, इसमें एक महादोष है, इसके सब लक्षण व्रत हैं, क्योंकि आयुहीन कुमार के लक्षण कहने से क्या लाभ। हे सुदेव, तुम्हारा यह पुत्र बारह वर्ष की आयु में जल में डूब कर मर जाएगा। तुम इसका मन में सोच न करना, क्योंकि होने वाला तो अवश्य ही होगा, इसमें कोई संशय नहीं है। इसका कोई इलाज भी नहीं है, जैसे मरने वाले को औषधि देना व्यर्थ है। वाल्मीकि जी बोले, देवल मुनि ऐसा कहकर ब्रह्मलोक को चले गए और इधर सुदेव ब्राह्मण गौतमी सहित पृथ्वी पर पछाड़ खाकर गिर पड़े। देवल मुनि के वचन स्मरण करते हुए वे दोनों बहुत काल तक दुखी रहे। फिर गौतमी धीरज धरकर पुत्र को गोदी में लेकर प्रेम से मुख चूम पति से बोली, हे द्विराज, होने वाली घटना से हम पहले ही भयभीत नहीं होना चाहिए। जो होगा सो होगा, तो क्यों नहीं हम अभी से दुखी ना होएं। राजा नल, रामचंद्र जी, पांडु पुत्र युधिष्ठिर ने क्या दुख नहीं उठाए? राजा बलि को भी बंधनों ने नहीं बांधा? यादवों का क्या नाश नहीं हुआ? हिरण्यक्ष भी तो मारा गया था, भयंकर वृत्रासुर का भी तो नाश हुआ था। सहस्त्रार्जुन, कार्तवीर्य और रावण के भी तो सिर काटे गए थे। हे मुने, रघुनाथ जी को भी तो जानकी के विरह का दुख झेलना पड़ा था। हे मुनिवर, राजा परीक्षित भी ब्राह्मण के शाप से मृत्यु को प्राप्त हुए थे। ऐसे ही जो होने वाला है सो तो होगा ही। अतः हे नाथ, उठो, तुम शरणागत होकर जीवों के रक्षक और निर्वाण पद के होने वाले सनातन हरि को भजो। वाल्मीकि जी बोले, इस प्रकार सुदेव ब्राह्मण अपनी स्त्री के वचन सुनकर सतोगुण प्राप्त कर हृदय में हरि के चरण कमलों का ध्यान कर पुत्र से उत्पन्न हुए दुखों से छूट गया। तो आज मैंने आपको यह कथा सुनाई। अगर आपको यह पसंद आती है तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, आगे आने वाले वीडियो के लिए बेल ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरा वीडियो सबसे पहले मिले। धन्यवाद।